Hello friend, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ bheja masala बनाने की रेसिपी और मुझे पूरा यकीन है कि बेहतरीन आपका ये bheja masala बनकर तैयार होगा। बस एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें और जब भी आप इसे बनाना चाहेंगे तो इसी तरह से बनाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं कि हम ये bheja masala recipe किस तरीके से बनाते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Bheja masala बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक भेजा लिया हुआ है और इसका वेट तकरीबन 400 ग्राम है। तो मैंने इसको तीन से चार पानी से अच्छी तरीके से वाश कर लिया है और इसको वाश करने के बाद हमें इसको अच्छी तरीके से उबाल लेना है। तो मैं यहाँ पर गर्म पानी का इस्तेमाल करूँगी। तो मैंने यहाँ एक बर्तन में गर्म पानी रख दिया है और जब ये पानी अच्छी तरीके से गर्म हो जाएगा, खौलने लगेगा, तब हम इसमें भेजा को डाल देंगे। तो और भेजा को इसको चार से पाँच मिनट तक इसको अच्छी तरीके से उबाल आने तक इसको हमें पकाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भेजा मैंने इस गर्म पानी में डाल दिया है और इसी पॉइंट में हम इसमें एक टेबल स्पून नींबू डाल देंगे। इससे क्या होता है कि ये भेजा अच्छी तरीके से उबल जाएगा और इसमें जितना भी गंदगी है ये सारी गंदगी इसमें से निकल जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसको चार से पाँच मिनट तक एक उबाल आने तक मैंने इसको अच्छी तरीके से पका लिया है। इसके बाद हम इसको एक प्लेट में निकाल देंगे। भेजे को उबालने में हमें तकरीबन चार से पाँच मिनट लग चुके हैं और मैंने दोनों साइड से इसको अच्छी तरह से पका लिया है और इसको एक प्लेट में निकाल देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हमें इसमें से वेंस को अलग कर लेना है। तो इसको अच्छी तरीके से ठंडा करने के बाद ही हमें अलग करना है और ये जब निकल जाएगा वेंस अच्छी तरीके से, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इसको अच्छी तरीके से निकालना शुरू कर दिया है और थोड़ी देर में हम इसको चारों तरफ से निकाल लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से हमें इसका विंस को अलग कर लेना है। बस थोड़ा सा सब्र का काम करना पड़ता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने सारे विंस को अलग कर लिया है और यहाँ पर अब इसको क्यूब में, टुकड़ों में हमें इसको काट लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस तरीके से मैंने पीसेज में काट लिया है। आप चाहें तो बड़े पीसेज में भी काट सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर छोटे-छोटे पीसेज में अलग-अलग इसको काट लिया है। तो चलिए अब इसको पकाना शुरू करते हैं। Bheja बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक बर्तन ले लिया है और इसमें हम आधा कप के करीब तेल डाल देंगे। तेल जब हमारा अच्छी तरीके से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें कुछ साबुत मसाले डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर एक टीस्पून जीरा लिया है और थोड़ा सा लौंग इलायची लिया है और दो तेज़पात लिया है और इसमें डाल देंगे। जब वो थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा तब हम इसमें दो मीडियम साइज़ की प्याज कटी हुई है वो इसमें डाल देंगे और इसको अच्छी तरीके से ब्राउन होने तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। प्याज को हमें लाइट पिंक होने तक ही फ्राई करना है, ज़्यादा इसका कलर नहीं बदलना है। तो यहाँ पर अच्छी तरीके से हमने फ्राई कर लिया। इसमें डाल देंगे एक टीस्पून अदरक लहसुन का paste और इसको अच्छी तरीके से चला लेंगे ताकि कच्चा स्मेल रिलीज हो जाए। अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। तो यहाँ एक टीस्पून कसूरी मेथी, एक टीस्पून garam masala powder, एक टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून मिर्चा पाउडर और एक टीस्पून नमक डाले हैं। और इसमें हम डालेंगे यहाँ पर दो टेबल स्पून धनिया पाउडर और ये सारे मसाले हम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छी तरीके से लो मीडियम फ्लेम पर इसको मसाले को हमें भूनना है।
थोड़ा सा इसमें पानी डाल देंगे और चार से पाँच मिनट तक अच्छी तरीके से इसको हम पका लेंगे ताकि मसाला हमारा अच्छी तरीके से भून जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये मैंने अच्छी तरीके से भून लिया। अब इसमें हम डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर को चॉप करके रखा हुआ था, वो इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो इसका paste भी बना के डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इसमें टमाटर को काट के डाला है। तो इसको अच्छी तरीके से हम चला लेंगे ताकि हमारा टमाटर अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए। टमाटर को जल्दी सॉफ्ट होने के लिए मैंने यहाँ पर इसको ढक दिया है और ढक कर मैं इसे चार से पाँच मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पर इसको पका लूँगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा टमाटर सॉफ्ट हो गया है। अगर आप paste बनाकर इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको ढकने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर मेरा टमाटर एकदम सॉफ्ट हो गया और ये मसाला भी अच्छी तरीके से भून लिया है। तो इस तरीके से दो से तीन मिनट तक इसको अच्छी तरीके से भूनने के बाद हमारा भेजा मसाला बनाने के लिए हमारा मसाला बिल्कुल रेडी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा मसाला एकदम तैयार है। तो इसके बाद जो मैंने पीसेज में भेजा को काट के रखा हुआ था वो इसमें हम ट्रांसफ़र कर देंगे। इसको अच्छी तरीके से मिला लेंगे ताकि हमारा मसाला चारों तरफ़ से मिल जाए। इस पॉइंट पे भेजे को अच्छी तरीके से हमें चला लेना है और भून लेना है ताकि इसमें जो भी महक हो वो रिलीज़ हो जाए। तो हमें चार से पाँच मिनट तक भूनना पड़ता है और कभी भी आप भेजा बनाएँ तो चार से पाँच मिनट तक इसको अच्छी तरीके से भून ले ताकि इसमें कोई भी स्मेल बाकी न रहे। तेज़पत्ता जो है इसमें हम उसको निकाल लेंगे, नहीं तो इसको चलाने से जो हमारी जो पीसेज है भेजे की वो टूट जाएगी। तो यहाँ पर मुझे थोड़ा सा नमक इसका कम लग रहा था तो मैंने फिर से थोड़ा सा ऐड कर दिया है और इसको अच्छी तरीके से मैंने चार से पाँच मिनट तक भून लिया है और एक मज़ेदार खुशबू भी आने लगी है। यहाँ पर भेजे को भूनने के लिए हमें हल्के हाथों से इसको अच्छी तरीके से चलाना पड़ेगा, नहीं तो ये हमारे भेजे की जो पीसेज है वो टूट जाएगी। तो बहुत लोगों को भेजा कीमे की तरह पसंद आता है तो यहाँ पर आप इसको चाहें तो कीमे की तरह इसको थोड़ा सा चम्मच की मदद से इसको दबा सकते हैं ताकि ये थोड़ा सा टूट जाए। तो यहाँ पर हमें कीमे की जैसे नहीं बनाना है तो यहाँ पर मुझे ग्रेवी के लिए मैंने थोड़ा सा यहाँ पर पानी डाला है और इसको अच्छी तरीके से हल्के हाथों से चला लेंगे और फिर से चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इसको अच्छी तरीके से पका लिया है और यहाँ पर देख सकते हैं कि ये हमारा भेजा मसाला फ्राई बनके तैयार है। भेजा बनाने में हमें टोटल 10 से 15 मिनट लग चुके हैं। तो यहाँ पर मेरा भेजा फ्राई एकदम बनके तैयार है। अब हम इसे करते हैं सर्व। आप इसे पराठे से, नान से, किसी भी चीज़ से खा सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा और लजीज लगता है। तो यहाँ पर हमारा भेजा फ्राई मसाला बनके तैयार है। बस भेजा बनाने के लिए दो ही चीज़ को ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है। भेजे में जो वेंस है वो इसको अच्छी तरीके से हमें निकालना है और इसको अच्छी तरीके से चला चला कर हमें खूब अच्छी तरीके से भूनना है ताकि इसमें कोई भी स्मेल ना रहे। तो यहाँ पर हमारा भेजा फ्राई बनके तैयार है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मसाला बिल्कुल भेजे पे लिपटा हुआ है और इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें मेरे बताए हुए टिप्स और ट्रिक के साथ। तो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे बताएँ कि आपका ये bheja fry कैसा बना। तो मुझे कमेंट करें और मेरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करें, फैमिली फ्रेंड में शेयर करें। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।